देखिए बच्चों हमारे पास क्वेश्चन इसमें बोला है which is true for this graph. Velocity time graph दे रखा हमें और बोला इसमें कौन सा ऑप्शन ट्रू है। तो हम जानते हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है वो हमें क्या देता है, एक्सेलरेशन। तो आप इस ग्राफ में गौर से देखें, इसका वेलोसिटी क्या हो रहा है, टाइम के साथ इंक्रीज हो रहा है, और जब वेलोसिटी टाइम के साथ इंक्रीज होता है तो एक्सेलरेशन क्या होता है, पॉजिटिव। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन ही सही है। और क्योंकि वेलोसिटी इक्वल रेट से चेंज हो रहा है, equal change in velocity in equal interval of time, तो ये एक्सेलरेशन क्या भी होगा, कांस्टेंट भी होगा। बाकी आप तीनों ऑप्शन को चेक कर सकते हैं, ये गलत है। इसमें बोला है इनिशियल वेलोसिटी नेगेटिव है, नहीं, क्योंकि इसका इनिशियल वेलोसिटी तो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और इनिशियल वेलोसिटी ये देखो ये पॉजिटिव है, नेगेटिव होता तो यहाँ से स्टार्ट होता। फिर बोला वेलोसिटी कांस्टेंट, नहीं बिल्कुल वेलोसिटी तो ये इंक्रीज हो रहा है, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है। तो ऑप्शन वन क्या है, करेक्ट। देखिए बच्चों हमारे पास क्वेश्चन है जिसमें बोला है इसमें से कौन सा ग्राफ यूनिफॉर्म मोशन को रिप्रेजेंट करता है। यूनिफॉर्म मोशन मतलब जिसकी वेलोसिटी क्या हो, कांस्टेंट हो। तो देखो ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, तो यहाँ तो साफ साफ दिख रहा है, यहाँ वेलोसिटी क्या हो रहा है, पहले घट रहा है, फिर कांस्टेंट है, फिर वेलोसिटी बढ़ रहा है, तो ये ऑप्शन गलत है। इसमें भी वेलोसिटी क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ये भी ऑप्शन गलत है। अब देखिए आप जो हमारे पास दो नीचे का ग्राफ है ये पोजीशन टाइम ग्राफ है। तो पोजीशन टाइम ग्राफ में इस ग्राफ को देखिए, इसका पोजीशन यहाँ पे कांस्टेंट है, यानी यहाँ पे इसका पोजीशन चेंज नहीं हो रहा, यानी इसका वेलोसिटी यहाँ पर क्या है, जीरो, यहाँ पर वेलोसिटी क्या है इसका, जीरो। फिर उसके बाद पोजीशन चेंज हो रहा है तो कुछ वेलोसिटी होगा, फिर यहाँ भी पोजीशन चेंज हो रहा है तो कुछ वेलोसिटी होगा, लेकिन इसमें क्या है, यूनिफॉर्म रेट से इसका पोजीशन चेंज हो रहा है, तो इसकी वेलोसिटी क्या होगी, यूनिफॉर्म होगी। तो फोर्थ ऑप्शन सही होगा। देखिए हमारे पास क्वेश्चन है जिसमें बोला गया है एक सर्कुलर डिस्क है और एक सर्कुलर रिंग है, दोनों का सेम मास है, दोनों का सेम रेडियस है, तो हमें बताना है उसके मोमेंट ऑफ इनर्शिया का रेशियो क्या होगा about the axis passing through their centre and perpendicular to the their plane. यानी तो पहला है हमारे पास डिस्क, डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये डिस्क है, और दूसरा क्या है, रिंग, दूसरा है रिंग, रिंग है ये, रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया। रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है बच्चों एम आर स्क्वायर, और डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है D for disc, D for divided by two. तो इसको टू से क्या कर देना आपको, डिवाइड कर देना है, तो आपको डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। तो हमें डिस्क और रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया का रेशियो निकालना है, तो ऊपर डिस्क का लिखेंगे, नीचे रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखेंगे, तो ये हो जाएगा हमारे पास M R square by two और divided by M R square, ये इससे कट जाएगा, रेशियो आ जाएगा वन रेशियो टू, यानी कि सेकेंड ऑप्शन सही होगा। देखिए बच्चों हमारे पास क्वेश्चन है जिसमें देखिए बच्चों, हमारे पास क्वेश्चन है जिसमें बोला गया है कि इसमें से कौन सा ग्राफ, ये चार ऑप्शन दे रखा है, बोला इसमें से कौन सा ग्राफ काइनेटिक एनर्जी का वेरिएशन वेलोसिटी के साथ बता रहा है। तो हम सब जानते हैं काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। इसको समझने के लिए हम पहले पैराबोला का इक्वेशन देख लेते हैं। दो पैराबोला का इक्वेशन हमने देखा होगा, y square equal to four x और x square is equal to four a y. जिस डिग्री, जिस वेरिएबल का डिग्री वन होता है पैराबोला का मुंह उसी तरफ खुलता है। इसमें x का डिग्री वन है तो मुंह x की तरफ खुला हुआ है, इसमें y का डिग्री वन है तो जो पैराबोला का मुंह है वो y की तरफ खुला हुआ था। उसी तरह से यहाँ पर y की जगह काइनेटिक एनर्जी लिखा हुआ है और x की जगह वेलोसिटी लिखा हुआ है, और यहाँ पर k का डिग्री वन है तो इस पैराबोला का मुंह k की तरफ खुलेगा। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए बच्चों, अगर हमें रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है तो हम डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया बहुत ही ट्रिक से आसानी से याद कर सकते हैं। रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है एम आर स्क्वायर, और हमें डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद करना हो तो D for disc, D for divided by two, तो इसे हम क्या कर देंगे, टू से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो ये डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। उसी तरह से अगर हमें रॉड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना हो तो आर फॉर रॉड, आर लिखकर इसे यहाँ बीच से मिटा देंगे तो क्या हो जाएगा, ये ट्वेल्व जैसा दिख रहा है, तो रॉड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा, M L square by twelve. और अगर हमें स्फेयर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद करना हो तो वो लिख देंगे एम आर स्क्वायर तो लिखेंगे ही लिखेंगे, और स्फेयर में एस आ रहा है जो कि पाँच जैसा दिखता है तो नीचे क्या आ जाएगा पाँच, और ये हो जाएगा two by five M R square. देखिए बच्चों, हमें ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव दे रखा है और इसका सीक्वेंस में हमें वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी अगर लर्न करना हो तो हम बहुत आसानी से लर्न कर सकते हैं। टॉप टू बॉटम आने पर वेवलेंथ डिक्रीज होता है और फ्रीक्वेंसी क्या होता है, इंक्रीज। इसी को याद करने का एक शानदार ट्रिक हो सकता है जिसे हम इस तरह लर्न कर सकते हैं। रिच, इसके सीक्वेंस को हम आसानी से लर्न कर सकते हैं इस ट्रिक से। Rich man in London use extra gold, extra gold. R for radio wave, M for microwave, N for infrared, L, L for, L for light visible, U for UV rays, X for X rays और G for gamma rays. और टॉप टू बॉटम वेवलेंथ क्या होगा, डिक्रीज, और फ्रीक्वेंसी क्या होगा, इंक्रीज। देखिए बच्चों, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए जिसमें हमें टोटल रेजिस्टेंस निकालना हो एक्स और वाई के बीच में, तो ऐसे क्वेश्चन में सिंपली हमें इस पॉइंट को क्या ले लेना, सी ले लेना। यहाँ पर लिख देना एक्स, यहाँ पर लिख देना सी और यहाँ पर लिख देना वाई, और हमें देखना है कि कौन सा रजिस्टर किसके बीच में जुड़ा हुआ है। तो ये तीन ओम किसके बीच में जुड़ा हुआ है, एक्स और सी के बीच में, तो हमें यहाँ पर बना देना है तीन ओम का रजिस्टर।
और ये आठ ओम किसके बीच में जुड़ा हुआ, सी और वाई के बीच में, तो यहाँ पे बना देते हैं आठ ओम का रजिस्टर। ये छः ओम किसके बीच में जुड़ा हुआ, सी और एक्स के बीच में, तो सी और एक्स के बीच में जुड़ा हुआ है कितना, छः ओम का रजिस्टर। और ये तीस जुड़ा हुआ है एक्स और वाई के बीच में, यहाँ तक पूरा एक्स होगा और यहाँ तक पूरा क्या होगा, वाई, तो ये इसके बीच में जुड़ा हुआ है तीस ओम का रजिस्टर। ये दोनों पैरेलल में छः और तीन, तो इसका अंतर क्या आ जाए, छः इंटू तीन अपॉन में छः प्लस तीन यानी कि नाइन, थ्री थ्री जा नाइन यानी कि टू, इस पूरे का अंतर क्या आ जाएगा टू ओम। ये टू ओम और ये आठ ओम और ये इसके साथ जुड़ा हुआ है तीस ओम, ये दोनों सीरीज में हो गया तो इसका अंतर कितना आ जाएगा दस ओम और ये है तीस।
देखिए बच्चों, इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया अननोन आई की वैल्यू क्या होगी, तो इसमें हम आसानी से किरचॉफ्स करंट लॉ लगा सकते हैं, बिल्कुल आसान। ये तीन एम्पियर इधर से आ रहा है, एक एम्पियर इधर से आ रहा है, तो ये कितना हो जाएगा चार एम्पियर। अब ये चार एम्पियर के दो रास्ते मिल गए, दो एम्पियर इधर गया तो दो एम्पियर जाएगा इधर। अब ये दो एम्पियर के दो रास्ते मिल गए जिसमें डेढ़ एम्पियर इधर गया तो इधर कितना जाएगा जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर, तो इसका आंसर हो जाएगा zero point five ampere, D option. अगला क्वेश्चन हमारे पास ग्राफ दे रखा वेलोसिटी टाइम के बीच में और बोला गया कौन सा सेगमेंट रिटार्डेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी नेगेटिव एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बच्चों आपको याद रखना है जब वेलोसिटी इंक्रीज होगा तो वेलोसिटी अगर इंक्रीज होगा तो एक्सेलरेशन क्या होगा, पॉजिटिव। वेलोसिटी अगर डिक्रीज होगा तो एक्सेलरेशन क्या होगा, नेगेटिव। अगर वेलोसिटी क्या होगा कांस्टेंट तो एक्सेलरेशन क्या होगा, ज़ीरो। तो अब आप देख लीजिए किसमें वेलोसिटी घट रहा है वहीं पर एक्सेलरेशन क्या होगा, नेगेटिव यानी रिटार्डेशन होगा। तो वेलोसिटी कहाँ पर डिक्रीज हो रहा है, देखिए यहाँ पर तो ओ से ए वेलोसिटी इंक्रीज हो रहा है तो यहाँ पर एक्सेलरेशन पॉजिटिव होगा। ए से बी वेलोसिटी कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन जीरो होगा। बी से सी वेलोसिटी घट रहा है तो यहाँ पर क्या होगा, रिटार्डेशन, यानी ऑप्शन होगा सी। देखिए बच्चों हमारे पास एनडीए 2015 सेकेंड अटेम्प्ट में फिजिक्स का एक क्वेश्चन है जिसमें हमें बोला एक केजी का एक बॉडी है और उस पर एक्स के अलोंग तीन न्यूटन फोर्स लग रहा है, वाई के अलोंग फोर न्यूटन फोर्स लग रहा है, तो उसका रिजल्टेंट एक्सेलरेशन क्या होगा। अगर मास एक के जी है तो फोर्स किसके इक्वल होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन और फोर्स दोनों क्या हो जाएगा बराबर जब एक के जी का मास हो तो। तो ऐसे केस में जो फोर्स की वैल्यू है वही एक्सेलरेशन की वैल्यू है, तो एक्स के अलोंग एक्सेलरेशन लग रहा है three metre per second square और वाई के अलोंग एक्सेलरेशन लग रहा है four metre per second square. जब इसका रिजल्टेंट निकालेंगे तो पैरेललोग्राम कंप्लीट कर लेंगे, यही इसका रिजल्टेंट होगा। ये किसके इक्वल हो जाएगा, अंडर रूट ऑफ फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन और बाकी टर्म तो क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो ये हो जाएगा under root twenty five which is five metre per second square, यानी कि थर्ड ऑप्शन सही।